माधा धर्जाती माधा रिष्टा संसार्दी सबना रिष्टाय तो उच्चा हुंदाई माधी प्यार तो बिना सक्खने मनुखदी जिंदिगी ना मात्तर हुंदी है अतिमावाली इना सारी ही गुनानाल पर पूरसन स्वर्गे शिरी मती कृष्णा देवी तर्मपतनी स्वर्गे शिरी सोहनलाल बंसल जी बहुत ही चेंगे संसकारी और सन आपची दा परमात्मा प्रतियाधार विश्वासी आपची ने अपने ही अपनावे मा रखते अपने बच्चया नुवी चलन्दी सिख्या दिती बित्ते दिनी शिरी मती कृष्णा देवी जी अपनी संसारी के आत्रा पूरी कारदे होए पंजा तता वीच ली इन हो गयाई इना दे परिवार वुलो इना दी आत्मिक शान्ती ले रखेगे गरुड प्रान पाची दे पोग अठाई जुलाई दिन वुद्वार डेफूलीस रिसोर्ड बठिंडा रोड नेडे टूल पलाजा पुच्चो मंडी विखे पाएगे शिरिमती कृष्ण दिवी जी अपने पिछे अपने परिवार वीचे विनोध कुमार बिंटा रेनू बाला जिला परदान बीजेपी बठिंडा शहरी एमसी पुच्चो मंडी स्वर्गे केश कुमार बबली सरोज रानी सपुत्तर नू स्वर्गे परशोतमलाल रेश्मा र रानी किरन रानी प्रेम सिंग रिटाय कंगू मीना रानी सुरेश कुमार रमा रानी दिनेश कुमार तीदमात प्रिया रानी मनीश गोल पोती पोत जवाई जोनी कुमार निना बंसल परदान नगर पालिका पच्चु मंडी टोनी बंसल सीमा रानी एमसी पच्चु मंडी सत जीव कुमार मौनिका बंसल पतीजे पतीज नुहा जैनिस बंसल पलवी बंसल पोता पोत नुँ शफी अकाश नितिन पोत्रे तनमे इश्यान पड़ पोत्रे अति समु परिवार नू सिदिमी वी छोड़ा दे गए इना दे परिवार वो लो दुखवी चे कत्तर हुई सारी सं मौत किसी को नहीं जोड़ते हैं चाहें आपके पास कितना भी ज्यादा धन हो आपके कितनी भी शोहरत क्यों ना हो लेकिन इस धन और शोहरत से हम कभी श्वांसे नहीं खरीग सकते हैं आप लोगोंने नाम सुना होगा इंग्लैंड की माहरानी एलीजाबेद का क्याते हैं जिस समय एलीजाबेद अपने अंटिक पलों में थी डेथ बेड़ पर लेटी हुई थी सारे रिष्टेदार उसके इर्द इर्द खड़े वहुद बड़े बड़े डॉक्टर्स की टीम उसके पास खड़ी थी और डॉक्टर्स ने उनका चकप करके यह दिक्लेयर कर दिया कि बस अब माहरानी के शरीर में जंग शांसी बाकी है उस समय रिष्टेदारों ने कहा सगे संबंधियों ने डॉक्टर्स से कहा कि हम आपको मुँ मांगी रकम देंगे बस आप माहरानी को बचा लो तो डॉक्टर्स ने उस समय यही कहा कि यही तो विडबना है पैसे से आप सब कुछ खरीद सकते हैं लेकिन इस पैसे से जिंदगी नहीं खरीदी जा सकती जीवन नी नगाए बीना मत्या तो एसे दयाओ जीवन नी नगाए बीना मत्या तो एसे दयाओ जीवन नियन नगायि जानी नगाए । जात करते हुए पूरी शित्त के साथ इशन को याद करते हुए शुप कल्ब करते हुए निकाने हैं सोचें अगर आत्मी सारी जिंदगी ऐसे निकले तो आपकी यह जिन्दगी जीते जिस्वर्ग बन जाए सुन्दर बन जाए श्री गुरु महराज जी ने कहा इसलिए हमारे महापुरश हमें याद करवाते हैं बार बार कि ए इंसान मौद को भूल मत जाना एक इन इस संसार से चले जाना है इसने इश्वर्चे सदा प्राठना करते रहना कि है ब्रभू अगर संसार में आएं हैं तो हमारा यह तन हमारा यह जीवन निरर्थक ना चला जाए हमारे जीवन को अर्थ पूर्ण कर देना हमारे जीवन को भक्ती पूर्ण कर देना और आएं ऐसे भी प्राण्थना करते हो एक भक्त क्या कहता है हम सबी इस भजन के द्वारा में पर शवन करते हुए संत मानख को जीवन का सत्त बताते हुए उससे एक आशा रखते है कि मानख सुधर का इसमा अधर चाहिए अगर इस पूने दिल्वा सोची है